दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरीवाल को लेकर सुप्रीम कोट का बड़ा बयान सामने आया है। दरसल सुप्रीम कोट ने शुकरवार को एडी से कहा कि वो लोकसभा चुनाव के मद्दे नजर केजरीवाल की अंतरिम जमानत को लेकर विचार कर सकता है और एजेंसी इसके लिए तैयार रहे। केजरीवाल को 21 मार्च को आपकारी नीती से जुड़े मामले में गरफतार किया गया था। सुप्रिम कोट ने एडी से कहा कि गरफतारी के खलाफ केजरीवाल की आजका पर सुनवाई में समय लगने की संभावना है और इसलिए अदालत उन्हें अंतरिम जमानत देने पर जांच एजेंसी का पक्ष सुनने पर विचार कर रही है। वहीं एडी ने साफ कर दिया कि वो केजरीवाल को अंतरिम जमानत देने का विरोध करेगी। एडी ने आम आदमी पार्टी के डेता संजा सिंग को जमानत मिलने के बाद उनके बयानों की ओर इशारा किया और कहा देखिये वो किस तरह के बयान दे रहे हैं। वहीं सुप्रीम कोट ने कहा कि वो एजनसी को अपनी मंशा के बारे में बता रहा है ताकि साथ मई को जब अंतरिम जमानत का मुद्दा आए तो वो चोक ना जाए। कोट ने कहा हम सिर्फ कह हैं कि हम अंतरिम जमानत पर सुनवाई करना चाहेंगे और यह नहीं कहा रहे है कि हम अंतरिम जमानत दे ही देँगे। fields मार्च को एडि ने पिछले साल जुलाई से उपलब्द बयानों और सामग्रियों के आधार पर गिरफतार कर लिया कोटने सिंग भी से पूछा कि दिल्ली में चुनाब कब होने हैं जिस पर वरिष्ट अधिवक्ता ने जवाब दिया कि राश्ट्री राजधानी में 23 मई को प्रचार थम जाएग कोटने कहा आपकी दलीलों को सुईकार करना मुश्किल है फिलाल आप केद्रिवाल के मामले में 7 मई पर निगाहें टिकी हुई है